नमस्कार दोस्तो हमारे आईरवेदिक रगडंदन चैनल में स्वागत है चलिए आज हम एक ऐसे फल के बारे में बनाएंगे जो के सुके मेवे के रूप में पूरे भात्म है और पिदेशों में प्रिशिद्ध है तो चलिए बीडियो स्टार्ट करने से पहले आप सभी भाईयों से मेरा रक्विस्ट है कि जो भाईयों मेरे चैनल पर नए हैं वो अमारी चैनल को सस्काइब करें और साथ मंबेल आइकन दबाएं ताकि निव वीडियो अपलोड होते ही नोट विगसन मिल जाए गरे चलिए तो अंजीर के पाइदे जान लेते हैं और अंजीर कैसे सेवन किया जाता है अंजीर सुके मेवे के रूप में पूरे भारत में प्रियोग किया जाता है बिदेशों में भी और पूरे भिश्व में भी इसका प्रियोग होता है परंतु इसके ओस्तिय गुणों के संदरब में हमारे पूरवजों को हमारे रिशियों को पता था जो हमारे प्राचिन काल के गरंतों में भी इसका बर्णन है जो अंजीर है जो विशेश कर सक्ति वर्दक है पोश्टिक है और बहुत कमजोर है जो बहुत द्रवल है बहुत कमजोरी मैसूस कर ओती है उनके लिए भी अंजीर बहुत ही लावकारी है बहुत ही गुणकारी है आपको तीन चार अंजीर को रात को पानी में विवो देना है सुबह उस अंजीर को चबा चबा कर खाना है सूखा हुआ जो अंजीर है वो बाजार में मिल जाता है ताजा अंजीर मिल जाए तो बहुत ही अच्छा है विवोने की आपसकता नहीं होती ह बिना विवोई प्रात्यकाल नाच्टे के साथ अंकुरित अनाज के साथ लें सकते हैं यह आपकी पुश्टिकता और को बढ़ाएगा तो इसके लिए बहुत जरूरी बहुत लाबकारी चीज है यह अंजीर अगर आपके पास ताजी अंजीर का फल नहीं है तो सुखा अंजीर पंसारी की दुकान से ले सकते हैं तो तीन चार अंजीर को लेकर रात को पानी में विवो कर सुखे प्राते काल चबा चबा कर कायं जो आपकी कमजोरी है वो किसी भी प्रकार की है वह है दूर हो जाएगी जिन लोगों को सारी रिक छिनता है इस निव द्रवलता वा योन रोग में अंजीर का प्रियोग बहुत लाबकारी है इसके लिए रात को तीन चार अंजीर दूद में उभाल कर कुछ दिन सेवन करें इससे सारी रिक पुष्ट होगा और जिन लोगों का बीपी लोग रहता है और हाड की धड़कन बहुत जादा बड़ी हुई है जो बहुत गवराड मेसुस करते हैं इनको किसी भी सरलता तकान मेसुस करते हैं उन सब के लिए ये बहुत ही लावकारी है बहुत ही गुणकारी है ये अंजीर और कवज में भी बहुत ये लावकारी है इसे निति सेवन करें